Hello friends, welcome to study for civil services. मैं हूं दीक्षा और मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ hundred important questions for M P P S C prelims two thousand nineteen. तो दोस्तों, शुरू करने से पहले मैं आपको हमारे पेड ग्रुप के बारे में बता दूं। जो भी पेड ग्रुप ज्वाइन करेगा उसको हमारे डिटेल पी डी एफ फाइल्स मिलेंगी, जिसमें आपको सी सेट और complete G S test series test series provide करी जाएंगी। साथ ही में उनके एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे जो हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में होंगे। साथ ही में M P P C S के पिछले कुछ सालों के क्वेश्चन पेपर्स प्रोवाइड किए जाएंगे और इसका कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिलेगा और जी के भी आपको प्रोवाइड करी जाएगी। तो दोस्तों, आप ये पेड ग्रुप ज़रूर ज्वाइन करिएगा। जिसको भी पेड ग्रुप ज्वाइन करना है वो हमें इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। इसमें पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के बारे में देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट गलत है। मंत्रिपरिषद जो होते हैं वो पार्लियामेंट पार्लियामेंट से को को रिस्पॉन्सिबल होते हैं और पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को वेस्टमिंस्टर मॉडल भी बोला जाता है। तो देखिए, सेकंड तो हमारा सही है, पहला हमारा गलत है क्योंकि जो मंत्रिपरिषद होते हैं वो पार्लियामेंट को नहीं रिस्पॉन्सिबल होते हैं, वो केवल लोकसभा को होते हैं। तो हमारा पहला गलत है, आंसर है ओनली टू। लोकसभा का जो स्पीकर होता है उसको अपनी पावर्स और ड्यूटीज़ कौन से सोर्सेज से प्रोवाइड करी गई है? Constitution of India, rules procedure, conduct of business of Lok Sabha और पार्लियामेंट्री कन्वेंशन। तो इन तीनों से ही मिली है, तो आंसर है D, all of the above. इसमें बताना है कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से कौन सा एक्सपेंडिचर चार्ज नहीं होता है। तो प्रेसिडेंट के अलाउंसेस और एमोल्यूमेंट्स होते हैं, ठीक है। फिर हम थर्ड देखते हैं कि कॉम्प्ट्रोलर ऑडिटर जनरल जो होता है, नियंत्रक महालेखक परीक्षक जो होता है, उसकी सैलरी, उसके अलाउंसेस और उसकी पेंशन भी इसमें से जाती है और सुप्रीम कोर्ट के जजेस होते हैं उनके भी। तो इसमें जो हमारे बी है वो गलत है क्योंकि जो पेंशन होती है हाई कोर्ट की केवल वो इसमें से चार्ज होती है, ना कि सैलरी अलाउंसेस। तो बी गलत है, ठीक है। सॉइल कंजर्वेशन में कौन सा मेथड यूज़फुल होता है? Jhum cultivation, contour ploughing, contour ploughing, strip cropping या क्रॉप रोटेशन। तो देखिए, जो झूम कल्टीवेशन है वो एक यूज़फुल मेथड नहीं है, ठीक है, वो सॉइल को कंजर्व नहीं करता है। तो पहला हमारा गलत है, बाकी के तीन सही है। तो one two three four answer answer है बी। इसमें हमें देखना है कि जो क्रॉप रोटेशन होती है उसके संदर्भ में कौन सा स्टेटमेंट सही है। क्रॉप रोटेशन क्या होती है कि इसमें अलग अलग क्रॉप्स को साथ में उगाया जाता है और ये काफ़ी लंबे समय तक सॉइल की फर्टिलिटी को बनाए रखती है। तो देखिए, पहला जो स्टेटमेंट है वो हमारा गलत है कि इसमें डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप्स उगाई जाती है पर साथ में नहीं उगाई जाती है, हर अलग अलग सीज़न में उगाई जाती है, जिसकी वजह से सॉइल की जो फर्टिलिटी होती है, सॉइल सॉइल का उपजाऊपन होता है, वो काफ़ी टाइम तक रहता है। तो पहला गलत है, दूसरा सही आंसर है बी।
अपातानी जनजाति इनमें से कौन से राज्य की है? मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, अरुणाचल प्रदेश या मिजोरम? आंसर है अरुणाचल प्रदेश। इसमें न्यूज़पेपर्स दिए, एक तरफ में उनका संस्थापक दिए, देखना है कौन सा करेक्टली इनकरेक्ट है। वंदे मातरम में अरविंदो घोष सही है, इंडियन सोशलिस्ट जवाहरलाल नेहरू गलत है, इंडियन मिरर सत्येंद्रनाथ टैगोर भी गलत है, मिरात उल अकबर राजा राम मोहन राय सही है। तो वन एंड फोर हमारे सही है। पूछा है कि कौन सा गलत है, टू एंड थ्री हमारा गलत है, आंसर है सी। तो इंडियन सोशलिस्ट और इंडियन मिरर किसने शुरू किया था, ये कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बताइए। इंडियन नेशनल कांग्रेस की, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहला विदेशी अध्यक्ष कौन था? A O Hume, Annie Besant, Henry Cotton, इनमें से कोई भी नहीं। तो आंसर है डी, इनमें से कोई भी नहीं था। जो जॉर्ज यूल था वो इसका पहला विदेशी प्रेसिडेंट था, तो आंसर है डी। इनमें देखना है कौन सा स्टेटमेंट गलत है। बायो एक्यूमुलेशन क्या होता है? जब एनवायरनमेंट से, ठीक है, प्रकृति से पॉल्यूशन सीधा कोई फर्स्ट ऑर्गेनिज्म में आता है, एंटर करता है, उसको बायो एक्यूमुलेशन कहते हैं। और जब एक चेन से, एक फूड चेन से दूसरे फूड चेन में वो बढ़ता जाता है तो उसको बायो मैग्निफिकेशन बोलते हैं। तो यहाँ पे पहला और दूसरा दोनों स्टेटमेंट सही है। तो बायो मैग्नीफाई मतलब उसको बढ़ने के लिए, ठीक है, उसकी क्या कंडीशंस होती है कि वो जो पॉल्यूटेंट है वो लॉन्ग लिव्ड होना चाहिए, मोबाइल होना चाहिए, पानी में सॉल्युबल होना चाहिए और बायोलॉजिकली इनएक्टिव होना चाहिए। ठीक है, तो इसमें हमारा जो ऑप्शन, तो देखिए यहाँ पे जो पहला और दूसरा है ये तो हमारा सही है, लेकिन जो थर्ड है वो हमारा स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि यहाँ पे जो बोला है कि उसको अकर होने के लिए लॉन्ग लिव्ड होना चाहिए, ये भी सही है, मोबाइल होना चाहिए, सॉल्युबल इन वाटर होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे जो बोला है कि बायोलॉजिकली इनएक्टिव होना चाहिए ये गलत है, क्योंकि उसको बायोलॉजिकली एक्टिव होना चाहिए। तो थर्ड हमारा गलत है, वन एंड टू सही है, आंसर है C. Reefs separated from the land by wide expanses of water and follow the coast line. ठीक है, ये कोई रीफ्स है और ये कोस्ट लाइन है। ठीक है, तो जो रीफ्स अपनी कोस्ट लाइन से सेपरेट होती है और उस कोस्ट लाइन को फॉलो करती है, मतलब सेम पैरेलली चलती है, तो उसको क्या बोलते हैं? Atolls, barrier reef, fringing reef, या इनमें से कोई नहीं। तो इसको बोलते हैं बीफ, बैरियर रीफ।
ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पे है ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। इसमें देखना है कौन सा इनकरेक्ट है, मुगल एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है, कौन सा सही मैच्ड है। ठीक है, ऑफिसर दिए हैं और एक तरफ से उनका कार्य दिया है। वजीर होता था जो राजस्व और वित्त की देखभाल करता था। मीर बख्शी होता था जिस सैन्य वेतन और खातों से संबंधित कार्य से कार्य करता था। सदर था जो धार्मिक दान और योगदान का प्रमुख था। और खाने समन जो था वो कारखाने का जो आवश्यकता होती है या भंडार वंडार उसका रिकॉर्ड बनाता था। तो ठीक है, तो इसमें जो है इसमें सारे ही सही हैं, तो आंसर है डी। हैजार्डस वेस्ट का ट्रांस बाउंड्री मूवमेंट कंट्रोल करना ये कौन से ट्रीटी या कौन से कन्वेंशन से रिलेटेड है? नागोया, किगाली, बेसल या इस रोटरडम? आंसर है बेसल कन्वेंशन। अर्थ समिट जो हुई थी नाइनटीन नाइंटी टू में, उसका परिणाम क्या था? ठीक है, उसमें जब वो खा उसका जब एंड हुआ तो उसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट्स बन के आए? रियो डिक्लेरेशन एनवायरनमेंट और डेवलपमेंट, एजेंडा इक्कीस, फॉरेस्ट प्रिंसिपल्स और मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स। तो देखिए वन सही है, टू भी सही है, थ्री सही है, फोर्थ गलत है। ठीक है, तो वन टू थ्री सही है, आंसर है ए। इसमें से देखना है कि कौन सा नेशनल पार्क है और एंडेंजर्ड एनिमल से रिलेटेड है, कौन एनिमल कौन से नेशनल पार्क में पाया जाता है। शंघाई डियर है काइबुल लमजाओ, टाइगर है पन्ना, एलिफेंट है पेरियार, राइनोसोरस है काजीरंगा। तो इसमें सारे ही सही है, आंसर है डी। जो सोशलिस्ट वर्ड है, समाजवादी शब्द जो है प्रियम्बल में, उसका अर्थ क्या है? Social equality, economic equality, political equality. ठीक है, तो उसे वो किससे रिलेटेड है? सोशल इक्वालिटी से रिलेटेड है और इकोनॉमिक इक्वालिटी से रिलेटेड है, पॉलिटिकल इक्वालिटी के संदर्भ में नहीं है। तो वन एंड टू आंसर है, आंसर है ए। वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन के लिए जो निर्वाचक मंडल बनता है उसमें कौन कौन होते हैं? पार्लियामेंट के मनोनीत और निर्वाचित सदस्य, स्टेट के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली और पुडुचेरी के निर्वाचित सदस्य। तो देखिए जैसे प्रेसिडेंट के इलेक्शन में स्टेट के भी जो निर्वाचित सदस्य होते हैं वो भाग लेते हैं, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट के उसमें ऐसा नहीं होता है। तो टू थ्री गलत है, वन सही है, आंसर है ए, क्योंकि वाइस प्रेसिडेंट के उसमें मनोनीत और निर्वाचित दोनों ही भाग लेते हैं। ठीक है, तो आंसर है ए।
इनमें से कौन सी समिति थी जिसके जिसने सबसे पहले ये प्रस्ताव रखा था या सिफारिश की थी कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को एक कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया जाए? G V K Rao committee, L M Singhi Singhvi committee, Balwant Rai Mehta committee या अशोक मेहता कमेटी? आंसर है डी, अशोक मेहता कमेटी। दिल्ली सल्तनत के एडमिनिस्ट्रेशन के संदर्भ में बरित ए मुमालिक का क्या मतलब था? ठीक है, वो कौन था? रिकॉर्ड्स डिपार्टमेंट का हेड था, जुडिशियल डिपार्टमेंट का हेड था, पब्लिक चैरिटीज़ का इंचार्ज था या इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट इंफॉर्मेशन का हेड था? तो सूचना और खुफिया विभाग का प्रमुख था। आंसर है डी। ट्रोपोस्फियर के संदर्भ में देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। इसकी जो थिकनेस होती है वो, इसकी जो मोटाई होती है वो पोलर रीजन में सबसे ज़्यादा होती है और जितने भी टाइप के मौसम के परिवर्तन होते हैं वो इस लेयर में होते हैं। तो देखिए जितने भी टाइप के एटमॉस्फेरिक चेंजेस होते हैं, वेदर चेंजेस होते हैं, ये मौसम परिवर्तन होता है वो इस लेयर में ही होता है, ये सही है। लेकिन जो इसकी मोटाई है वो पोलर रीजन में नहीं, वो इक्वेटर में ज़्यादा होती है, तो इसलिए पहला वाला गलत है, सेकंड सही है, आंसर है टू। अटोल क्या है? ये एक टैक्स कलेक्ट कलेक्शन था, टोल टैक्स कलेक्टेड कलेक्शन था मिडिवल हिस्ट्री में, या ये मैनग्रोव्स है, ठीक है, या मिड ओशनिक रिज में ये एक आइलैंड, उसकी वजह से कोई आइलैंड फॉर्म हुई है, या एक ये कोरल है, ठीक है, रिंग शेप्ड कोरल है, ठीक है। तो देखिए ये एक रिंग शेप्ड कोरल है, ठीक है, यहाँ पे पूरे ये कोरल होते हैं और इसके बीच में पानी होता है, इसको हम अटोल बोलते हैं, ठीक है। तो आंसर है डी। इंद्रधनुष जब बनता है तो उस टाइम में कौन कौन सी प्रक्रिया होती है? रिफ्लेक्शन होता है, रिफ्रैक्शन होता है और डिस्पर्शन होता है, तो तीनों ही होता है। आंसर है डी। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के संदर्भ में देखना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। ये गडगिल समिति की सिफारिश से नाइनटीन सिक्सटी फोर में बनी थी और ये होम मिनिस्ट्री के अंदर आती है। इसको जब बनाया था तो उसको स्टैट्यूटरी स्टेटस दिया था और उसको स्टैट्यूटरी बॉडी के रूप में बनाया गया था।
तो इसमें देखिए इसका जो आंसर है वो सी है, क्योंकि इसमें तीनों ही स्टेटमेंट जो है वो गलत है। ये गडगिल कमेटी नहीं, संथानम कमेटी के सिफारिश से बनी थी नाइनटीन सिक्सटी फोर में, और ये पर्सनल मिनिस्ट्री के आ, के अंदर आती है, ना कि होम मिनिस्ट्री के अंदर। और इसको ये अभी जो है इस अभी तो ये स्टेचुटरी बॉडी है, लेकिन जब इसको बनाया गया था तब ये स्टेचुटरी बॉडी नहीं थी। दो हज़ार तीन के तीन में इसको स्टेचुटरी स्टेटस मिला है। तो तीनों ही गलत है, आंसर है सी। नॉर्मल लैप्स रेट क्या होता है? जैसे जैसे हाइट बढ़ती है वैसे वैसे टेम्परेचर कम होता है, सही है, ठीक है। एक हज़ार मीटर की हाइट से एक डिग्री सेल्सियस में चेंज आता है, डिक्रीज़ होता है कि एक हज़ार की हाइट में फिर एक डिग्री सेल्सियस कम होगा, तो ये गलत है, ठीक है। ये सेकंड स्टेटमेंट जो है ये गलत है। एक हज़ार की हाइट से नहीं, जब एक सौ पैंसठ मीटर होता है तब एक डिग्री सेल्सियस में चेंज आता है, तो सेकंड हमारा गलत है, फर्स्ट सही आंसर है ओनली वन। अब यहाँ पे देखना कौन सा स्टेटमेंट सही है। मैंगलोर की संधि पर आ, किसने साइन किए थे? निज़ाम और ब्रिटिश के बीच में साइन हुई थी। और ट्रीटी ऑफ सेरिंग सेरिंगपत्तम के बाद Anglo second Anglo Mysore war ख़त्म हो गया था। तो देखिए सेकंड गलत है, इसका जो आंसर है डी है, क्योंकि दोनों ही गलत है। ट्रीटी ऑफ मैंगलोर जो साइन हुई थी वो टीपू सुल्तान और ब्रिटिशर के बीच में हुई थी, और सेरिंगपत्तनम के बाद थर्ड जो एंग्लो मैसूर वॉर था वो ख़त्म हुआ था, ना कि सेकंड। तो डी है, दोनों ही गलत है, ठीक है। सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के संदर्भ में देखना है कि कौन सा विकल्प सही है। इसके ये खुद से ही किसी भी आ, <clears throat> किसी भी मैटर की इंक्वायरी कर सकता है, ठीक है। और इंक्वायरी करते टाइम ये इसके पास जो अधिकार होते हैं, पावर होती है, वो एक सिविल कोर्ट की होती है, और ये हर साल अपनी जो रिपोर्ट होती है वो पार्लियामेंट को देता है। तो देखिए पहला तो सही है कि वो सो मोटो केस ले सकता है, सेकंड भी सही है कि सिविल पावर होती है, सिविल कोर्ट की पावर होती है। थर्ड गलत है कि वो अपनी जो एनुअल रिपोर्ट होती है वो केंद्रीय सरकार को देता है, ना कि पार्लियामेंट को। तो वन एंड टू सही है, आंसर है ए। सशस्त्र बल विशेष अधिकार अधिनियम के संदर्भ में देखना ही कौन सा सही है। ये जो इसको कौन डिक्लेयर कर सकता है किसी भी डिस्टर्ब्ड एरिया में, गवर्नर, मुख्यमंत्री या केंद्र सरकार। तो देखिए इस पे मुख्यमंत्री जो होता है उसकी कोई पावर नहीं होती है, तो इसमें सेकंड तो नहीं है। गवर्नर की होती है, राज्यपाल की होती है और केंद्र सरकार कर सकता है। तो वन एंड थ्री है, तो आंसर है बी।
तीसरी संगम सभाएं जो हुई थी वो कहाँ पे आयोजित की गई थी? तांजोर, तांजावुर, का, कांचीपुरम, मदुरई, वंजी। तो आंसर है मदुरई, सी। कोई भी ऑर्डिनरी बिल होता है अगर वो लेजिस्लेटिव असेंबली से पास होके लेजिस्लेटिव काउंसिल में या ना विधान परिषद में जाता है, लेकिन विधान परिषद उसको रिजेक्ट कर देता है तो क्या होता है? तो फिर संयुक्त बैठक बुलाई जाती है, या तो वो बिल वहीं पे एंड हो जाता है, या लेजिस्लेटिव असेंबली मतलब विधानसभा उसको दोबारा से पास करती है, इनमें से कुछ भी नहीं। तो देखिए आंसर है इसका सी कि जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो उसको दोबारा से पास कर सकती है। जो जॉइंट सिटिंग यानी कि संयुक्त बैठक की, जैसे राज्यसभा और लोकसभा में होता है जॉइंट सिटिंग ऑर्डिनरी बिल में, वैसे लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल में जॉइंट सिटिंग मतलब संयुक्त बैठक की ऐसा कोई भी आ, ऐसा कुछ नहीं होता, मतलब ऐसा नहीं दिया हुआ है, ठीक है। अगर ऐसा डेडलॉक होता है तो लेजिस्लेटिव असेंबली जो है वो दोबारा बिल पास कर सकती है, लेकिन जॉइंट सिटिंग नहीं होगी, ठीक है। साइमन कमीशन को किस किस ने अपोज किया था, किस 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 ने इसका विद्रोह किया था? मॉडरेट्स ने, एक्सट्रीमिस्ट ने और मुस्लिम लीग ने। तो तीनों ने ही किया था। आंसर है D, one two and three. संविधान और कानून बनाए रखने की शपथ कौन लेता है? राष्ट्रपति, कैग मतलब नियंत्रक एंड महालेखक परीक्षक और सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश। तो देखिए इसमें जो प्रेसिडेंट होता है वो कॉन्स्टिट्यूशन को अपहोल्ड करने की नहीं, उसके बचाव करने की शपथ लेता है और इसको इस इसको बनाए रखने की शपथ कैग और सुप्रीम कोर्ट का जज लेता है। तो आंसर है टू एंड थ्री, आंसर है सी। कृष्णा नदी के संदर्भ में देखना है कौन सा सही है। ये पेनिनसुलर पेनिनसुलर रिवर में से सबसे सेकेंड लार्जेस्ट रिवर है जो ईस्ट को फ्लो करती है। दूध गंगा, घाट प्रभा, मालप्रभा, भीम, तुंगभद्रा, मूसी इसकी सहायक नदियां हैं और ये महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश के बीच में शेयर होती है। तुंगभद्रा तुंगभद्रा दो नदियों से बनकर मिलती है, ठीक है। तो देखो उसमें सारे ऑप्शन सही है, तो आंसर है D, all of the above. तो इसका आंसर है डी।
राष्ट्रीय जलमार्ग छः कौन सी नदी पे बन रहा है? बराक, गोदावरी, ब्रह्मपुत्र, बानस। आंसर है बराक। वेबलेन गुड्स क्या होते हैं? ये ऐसे गुड्स होते हैं जिनकी कीमत बढ़ने पे इनकी डिमांड भी बढ़ती है। ये ऐसे गुड्स है, कैपिटल गुड्स है जो आगे उत्पादन प्रक्रिया में यूज़ होते हैं। ये ऐसे गुड्स हैं जो बहुत कम पाए जाते हैं और लोग इसको शो करने के लिए लेते हैं, ठीक है। और यह इनमें से कोई नहीं, तो इसका आंसर है ए। ये गुड्स जो गिफिन गुड्स होते हैं ये उनके जैसे ही होते हैं कि इनका प्राइस बढ़ने पे इनकी डिमांड भी बढ़ जाती है, लेकिन गिफिन गुड्स जो होते हैं वो लो क्वालिटी के गुड्स होते हैं, लेकिन वेबलिन गुड्स जो होते हैं वो हाई क्वालिटी के गुड्स होते हैं। डिफरेंस यही है। विश्व युद्ध एक के टाइम में जो नेशनलिस्ट थे उनकी क्या, सबका क्या क्या रिस्पॉन्स था? जो मॉडरेट्स थे उन्होंने इस वॉर को सपोर्ट किया था, उन्होंने सोचा था कि ये उनकी ड्यूटी है ब्रिटिशर को सपोर्ट करना। एक्सट्रीमिस्ट जो थे, चरमपंथी जो थे, उन्होंने ये सोचा था कि इस अपॉर्चुनिटी को यूज़ कर सकते हैं ब्रिटिशर्स के खिलाफ और अपने देश को आज़ाद कर सकते हैं। तो देखिए ये जो थिंकिंग थी कि इस अपॉर्चुनिटी को यूज़ करना है और अपने देश को आज़ाद करना है, ये थिंकिंग एक्सट्रीमिस्ट की नहीं थी, रेवोल्यूशनरीज की थी। एक्सट्रीमिस्ट ने ये बोला था कि उन्होंने ब्रिटिशर को मदद हेल्प करी थी, उन्होंने सपोर्ट किया था वॉर में, क्योंकि उन्होंने सोचा था कि युद्ध समाप्त होने के बाद ब्रिटिशर्स इंडिया को स्वराज दे देंगे, ठीक है। तो पहला सही है, दूसरा गलत है, आंसर है only one. Western Ghats run through many states India, इनमें से कौन सा है जहाँ पे वेस्टर्न घाट्स नहीं है? तो आंध्र प्रदेश, गुजरात, केरला, गोवा। गुजरात में है, केरला में है, गोवा में है, लेकिन आंध्र प्रदेश नहीं है। आंध्र प्रदेश ईस्टर्न साइड में, इसलिए ये नहीं है, तो आंसर है A. Council Indian council act nineteen zero nine के संदर्भ में देखना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। इसने मुसलमानों, सिखों, भारतीय ईसाइयों और एंग्लो इंडियन को अलग निर्वाचक मंडल प्रदान किया था। इसे मॉर्ले मेंटफोर्ड के नाम से भी जाना जाता है। तो देखिए पहला जो है ये गलत है, सेकंड भी गलत है। ये मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म जो थे वो नाइनटीन नाइनटीन रिफॉर्म्स थे, और जो पहला जो है इसने सेपरेट इलेक्टोरेट्स बस मुस्लिम्स के लिए दिया था, और इसको बाद में सिख, इंडियन क्रिश्चियन और एंग्लो इंडियंस के लिए nineteen ninety act nineteen nineteen में जो एक्ट आया था उसके तहत दिया गया था। तो दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। इसको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स कहा जाता है, ना कि मॉर्ले मॉन्टफोर्ड। तो दोनों ही गलत है, आंसर है डी।
पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के संदर्भ में देखना कौन सा सही है। इस कमेटी को नाइनटीन ट्वेंटी वन में सबसे पहले भारत भारत में स्थापित किया गया था। इसमें तीस मेंबर होते हैं, बीस लोकसभा के और दस राज्यसभा के। तो देखिए पहला तो सही है कि नाइनटीन ट्वेंटी वन में बनाई थी इस कमेटी को, तो इसमें तीस नहीं, इसमें बाईस मेंबर्स होते हैं, पंद्रह लोकसभा के और सात राज्यसभा के। तो दूसरा हमारा गलत है, आंसर है ओनली वन। पैनल पेंटिंग्स के संदर्भ में देखना है कि ये क्या है। तांजोर पेंटिंग्स है जिनको पैनल पेंटिंग्स भी कहा जाता है। देखते हैं ये कपड़े पे बनाई जाती है और इसको पैनल पेंटिंग्स भी कहा जाता है। तो देखिए तो ये है ही कि इनको पैनल पेंटिंग्स भी कहा जाता है, तो सही है, लेकिन इनको कपड़े पर नहीं बनाया जाता है, इनको लकड़ी के ऊपर बनाया जाता है। तो हमारा पहला गलत है, सेकंड सही आंसर है बी। मध्य प्रदेश का पहला ओपन जेल, खुला जेल कहाँ पे स्थाप स्थापित हुआ था? मुंगावली, सागर, शिवपुरी या ओरछा? आंसर है मुंगावली। ये अशोकनगर डिस्ट्रिक्ट में आता है। ठीक है, आंसर है ए। इसमें हमें इंफॉर्मेशन दी गई है, इसमें देखना है कि ज़िले की पहचान करनी है। ये पोएट बालकवि बैरागी का बर्थ प्लेस है। यहाँ पे कुकदेश्वर एक आर्कियोलॉजिकल साइट है जहाँ पे बहुत फेमस शिव मंदिर है। मध्य प्रदेश का पहला ग्राम न्यायालय भी यहाँ पे शुरू किया गया था। मंदसौर, जबलपुर, नीमच या खरगोन? आंसर है, तो इसका आंसर है सी, नीमच। फेमस पशुपतिनाथ टेम्पल जो है मंदसौर ज़िले में, वो कौन सी नदी पर है? चोरल, शिवना, तवा या चंबल? तो है शिवना। यहाँ पे ये जो ऑप्शन है ये चोरल है, वो गलत दिया है, तो यहाँ पे वो चोरल रिवर है। ठीक है, तो आंसर है शिवना बी। सी आर पी एफ का बर्थ प्लेस कौन से ज़िले को कहा जाता है? शाजापुर, जबलपुर, दातिया या नीमच? आंसर है टी, नीमच। ये गिवन यहाँ पे इंफॉर्मेशन से हमें डिस्ट्रिक्ट को पहचानना है। ठीक है, ये इस इस डिस्ट्रिक्ट को, इस ज़िले को सेब की नगरी भी कहा जाता है। यहाँ पे सैलाना बर्ड सेंचुरी है और इसको कैप्टन बोर्थविक ने अठारह सौ उनतीस में बनाया था। तो आंसर है इसका बी, रतलाम।
हियासिंथ जो है ये एक टाइप का क्या है? वीड है, मेडिसिनल प्लांट है, या इन्वेजिव स्पीशीज़ है, या इनमें से कोई नहीं? तो आंसर है सी, ये एक टाइप का इन्वेजिव स्पीशीज़ है। धर का किला किसने बनाया था? मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, शाहजहाँ शाहजहाँ या औरंगज़ेब? आंसर है मोहम्मद बिन तुगलक ने। इनमें से कौन से ज़िले को गोल्डन डिस्ट्रिक्ट के नाम से भी जा, जाना जाता है? खारगोन, खंडवा, अलीराजपुर या बड़वानी? आंसर है बी खंडवा, क्योंकि यहाँ पे कॉटन बहुत ज़्यादा उगाया जाता है, कपास का उत्पादन काफ़ी ज़्यादा होता है, इसलिए इसको गोल्डन डिस्ट्रिक्ट बोला जाता है। इनमें से कौन से ज़िले में सबसे ज़्यादा मूंगफली का, ग्राउंड नट्स का उत्पादन होता है? खारगोन, बुरहानपुर, शिवपुरी या इंदौर? आंसर है ए खारगोन। पहला moonlight thermal power station Madhya Pradesh में कहाँ शुरू किया था? बुरहानपुर, छिंदवाड़ा, दातिया या छतरपुर? आंसर है बुरहानपुर, नेपानगर में। रूपमती का मंडप के पवेलियन धर में किसने बनाया था? होशंग शाह, बाज बहादुर, पेशवा बाजीराव या गयासुद्दीन खिलजी? आंसर है बी बाज बहादुर। मध्य प्रदेश का पहला विंड फार्म कहाँ पे शुरू किया गया था? जामगोदरानी, गोपालपुर, जान जहनताला या भानुपुरा? आंसर है जमगोदरानी, ये देवस में है। सिवान गल्फ के नाम से जो जाना जाता है, ऐसा कौन सा सिवान गल्फ जो है ये कौन से डिस्ट्रिक्ट को, कौन से ज़िले को दो हिस्सों में डिवाइड करता है? मंदसौर, छिंदवाड़ा, अलीराजपुर या गुना? आंसर है ए मंदसौर। ये मंदसौर को दो हिस्से में डिवाइड करता है, इसको इसलिए सिवान गल्फ या बे खाड़ी के नाम से जाना जाता है। इंडिया की, भारत की पहली काउ सेंचुरी कहाँ पे, कौन से ज़िले में शुरू की गई थी? अगरमलवा, शाहजहाँपुर, ग्वालियर या डिंडोरी? आंसर है अगरमलवा। घाटीगांव सेंचुरी किसके संरक्षण, यहाँ पे किसका संरक्षण किया जाता है? गिर लायन, टाइगर, सोन बर्ड या घड़ियाल? आंसर है सी सोन बर्ड।
इंफॉर्मेशन दी है, इससे हमें जानना है कि कौन से ज़िले के बारे में बात करी जा रही है। इसका जो एंशिएंट नाम है, इसका प्राचीन नाम है दिलीप नगर। एरिया के हिसाब से देखा जाए, क्षेत्रफल के हिसाब से देखा जाए तो सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश का। यहाँ पे मध्य प्रदेश के पॉपुलेशन की शेड्यूल कास्ट की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है और यहाँ पे सिंध और पहुज रिवर यहाँ से निकलती है। आंसर है फिफ्टी फोर का दातिया। बंदे प्रोजेक्ट जो है माता तीला डैम पर बनाया गया है, ये कौन से दो राज्यों के बीच का संयुक्त, मतलब कौन से दो राज्यों की संयुक्त परियोजना है? गुजरात मध्य प्रदेश, राजस्थान मध्य प्रदेश, उत्तर या मध्य उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश। आंसर है उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। सल्फर गर्म जलप्रपात कहाँ पे है? अनहोनी, लेली, रामनगर या शाहपुर? आंसर है Anhoni, Chhindwara district. Madhya Pradesh state cricket academy कहाँ पे है? सीहोपुर, भोपाल, इंदौर या ग्वालियर? आंसर है ग्वालियर। भीमबेटका के जो केव्स है इसको किसने डिस्कवर किया था? James Prinsep, Wakankar, William Jones या इनमें से कोई नहीं? आंसर है बी वकांकर वाकणकर। माघ गोगरा भोलेनाथ मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? सिद्धि, सियोनी, राजगढ़ या नरसिंहपुर? आंसर है सिवनी। महाराजा छत्रसाल म्यूजियम जो है धाबेला में, वो कौन से साल में स्थापित किया गया था? Nineteen seventy six, nineteen fifty five, nineteen eighty five या दो हज़ार पाँच में? आंसर है nineteen fifty five. C P U में क्या होता है? कंट्रोल यूनिट और एनालिटिकल इंजन होता है, control unit arithmetic logic unit होता है, एरिथमेटिक लॉजिक यूनिट और एक कार्ड रीडर होता है, या इनमें से कोई नहीं? तो इसमें एरिथमेटिक लॉजिक यूनिट और एक कार्ड रीडर होता है। आंसर है सी।
वेब में आपको कोई भी इंफॉर्मेशन देखनी है तो उसके लिए आपको क्या होना चाहिए? इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, वेब ब्राउज़र होना चाहिए, डोमेन सर्वर नेम होना चाहिए, ईमेल एड्रेस होना चाहिए। तो उसके लिए आपको वेब ब्राउज़र होना चाहिए। आंसर है बी। लाइट सेंसिटिव डिवाइस है जो आप कुछ भी, आपका कोई पिक्चर है या कुछ भी प्रिंटेड कुछ भी डॉक्यूमेंट होता है उसको डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करता है, इसे क्या बोलते हैं? Keyboard, O M R, scanner. Answer है सी, स्कैनर। पहली जनरेशन के जो कंप्यूटर थे उनसे पहले जो कंप्यूटर्स बने थे उनको क्या कहते थे? मैकेनिकल थे, एक इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल थे, इलेक्ट्रिकल थे, या इनमें से सारे? तो वो थे इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर्स थे, इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर्स। कर्सर क्या है? A symbol that designates a position on the screen where text or coded will be inserted or deleted. Answer है बी। पूर्वांचल या ईस्टर्न हिल्स जो है इनमें कौन कौन सी माउंटेन्स हैं? Naga hills, Patkai hills, Dafla hills या लुशाई हिल्स? तो आंसर है बी, इसमें चारों ही है। केसरी हिंद टाइटल जो था वो महात्मा गांधी को ब्रिटिश ने दिया था उनकी एक्सेप्शनल सर्विस के लिए टू the crown, मतलब ब्रिटिशर्स के लिए उन्होंने जो अपनी सर्विस दी थी उसके लिए उनको ये ये टाइटल दिया गया था। महात्मा गांधी ने रॉलेट एक्ट के बाद इस टाइटल को वापस कर दिया था। तो देखिए ये दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। उनको ब्रिटिशर्स के लिए स्पेशल सर्विसेज के लिए नहीं मिला था, उन्होंने जो पब्लिक सर्विस करी थी उसके लिए उनको ये टाइटल दिया गया था। और उन्होंने ये, ठीक है, तो इन्होंने रॉलेट एक्ट केस में नहीं दिया था, जलियांवाला बाग मैसेकर जो हुआ था उस टाइम में इन्होंने अपना टाइटल वापस कर दिया था। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट गलत है, तो आंसर है हमारा डी, नन। सुप्रीम कोर्ट के पास इसमें से किस किस का मूल अधिकार है? ठीक है, तो dispute between government of India and one or more states, dispute regarding election to either house of parliament और state legislature, government of India या यूनियन टेरिटरी के बीच में कोई डिस्प्यूट होता है या टू और मोर स्टेट्स के बीच में कोई डिस्प्यूट्स होता है। तो तो देखिए जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ एक या ज़्यादा स्टेट्स के बीच में कोई डिस्प्यूट हो तो, और अगर दो और दो से ज़्यादा स्टेट्स के बीच में कोई विवाद हो तो होता है। तो टू एंड थ्री गलत है, वन एंड फोर सही है, आंसर है सी।
इलेक्शन कमीशन के संदर्भ में देखना कौन सा स्टेटमेंट सही है। प्रेसिडेंट के पास पावर है कि वो उसके इलेक्शन कमिश्नर जो है उनकी संख्या बढ़ा सकता है या कम कर सकता है, और अगर election commission chief election commission commissioner और अदर इलेक्शन कमिश्नर्स के बीच में किसी भी मैटर को लेके अगर कोई डिफरेंस आ जाता है तो उस इस टाइम में जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा उसका डिसीजन फाइनल होगा, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन को कंडक्ट करता है। तो देखिए इसमें जो पहला वो स्टेटमेंट है वो तो सही है कि प्रेसिडेंट के पास पावर है कि वो इलेक्शन कमिश्नर या चीफ इलेक्शन कमीशन के इनकी आ, इनकी पावर को कम कर सकता है, बढ़ा सकता है, उनके नंबर को बढ़ उनके पास पावर है कि वो उसके नंबर को बढ़ा सकता है, कम कर सकता है, कि अभी दो इलेक्शन कमिश्नर है तो उसको कम करके एक भी कर सकता है, ठीक है। लेकिन जो दूसरा है यहाँ पे ये गलत है क्योंकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और जो अदर दो इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं इनकी पावर सेम होती है, इसीलिए कभी इनके बीच में डिफरेंस हो जाता है तो जो मेजॉरिटी होती है, बहुमत होती है, उसके हिसाब से डिसीजन लिया जाता है, ना कि चीफ इलेक्शन कमीशन डिसाइड करता है। तो सेकंड हमारा गलत है। थर्ड सही है कि वो प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन कंडक्ट करता है। वन एंड थ्री सही है, आंसर है बी। इनमें से कौन सी आ, संस्था है जो संवैधानिक संस्था नहीं मानी जाती है? शेड्यूल का scheduled tribes commission, minorities commission, human rights commission, officer और फॉर लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ या advocate general of the state. तो देखिए जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स कमीशन है ये है, नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ है ये संवैधानिक बॉडी नहीं है, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन जो है ये भी नहीं है, और लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ का स्पेशल ऑफिसर जो होता है उसको वो भी है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, एडवोकेट जनरल भी है। तो वन है, थ्री फोर है, फाइव है, टू एंड थ्री नहीं है, तो आंसर है ए। इनमें से कौन सी रिपोर्ट्स है, सजेशन है जो पार्लियामेंट में प्रेसिडेंट पेश करता है? रिकमेंडेशन यूनियन फाइनेंस कमीशन की जो रिकमेंडेशन होती है उसे, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की रिपोर्ट, कैग की report, national commission schedule caste की रिपोर्ट। तो देखिए यूनियन फाइनेंस कमीशन की रिपोर्ट ये देता है, पैक की ये नहीं देता है। पैक अपनी जो रिपोर्ट होती है वो खुद पार्लियामेंट में देता है, कैग की भी देता है और फोर्थ शेड्यूल कास्ट की भी देता है। तो वन थ्री फोर इसका आंसर सही है, तो आंसर है डी।
इनमें देखना है कि कौन सा सही है। प्रेसिडेंट जो है वो नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर कर सकता है, आर्म्ड रिबेलियन या राष्ट्रीय मतलब राष्ट्रीय आपातकाल की घोष घोषणा वो कर सकता है। कोई भी विद्रोह होने से पहले, कोई युद्ध होने से पहले ही भी वो उसकी घोषणा कर सकता है। और नेशनल इमरजेंसी प्रोक्लेम करने के लिए, घोषणा करने के लिए उसको मंत्री परिषद का लिखित में रिकमेंडेशन या सिफारिश की ज़रूरत होती है, उसके बाद ही वो कर सकता है। तो देखिए इसमें दोनों ही सही है। कोई भी युद्ध होने से पहले, कोई भी वॉर होने से पहले भी वो नेशनल इमरजेंसी को डिक्लेयर कर सकता है और इसमें डिक्लेयर करने के लिए उसको मंत्री परिषद यानी कैबिनेट का सिफारिश ज़रूरत होती है। आंसर है सी। इसमें देखना है कि कौन सा सही है। जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसने सुप्रीम कोर्ट के जज का टेन्योर फिक्स नहीं किया है, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में जो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें नहीं लिखा है। सुप्रीम कोर्ट का जो जज होता है वो अगर रिज़ाइन करे तो वो अपना रेजिग्नेशन लेटर प्रेसिडेंट को देता है। Supreme court constitution of India मतलब संविधान का कस्टोडियन होता है, ठीक है। तो वो तीनों ही ऑप्शन सही है। जो सुप्रीम कोर्ट होता है वो कॉन्स्टिट्यूशन का, संविधान का कस्टोडियन होता है, वो रेजिग्नेशन दे तो वो प्रेसिडेंट को दे सकता है और इसका कहीं पे भी फिक्स्ड टेन्योर नहीं किया है। तो वन टू थ्री दोनों ही सही, आंसर है डी। प्रेसिडेंट रूल के संदर्भ में देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। राष्ट्रपति शासन लगाने के लिए दोनों हाउस की परमिशन चाहिए होती है। एक महीने के अंदर अंदर दोनों सदन को बताना पड़ता है, मतलब अपना अपनी मंजूरी देनी पड़ती है विद इन वन मंथ। इसका फंडामेंटल राइट्स पे, मौलिक अधिकार पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है और इसको मैक्सिमम तीन साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। तो देखिए इसमें जो पहला स्टेटमेंट है ये हमारा सही नहीं है, बी सही है, सी सही है, ठीक है। और जो ए है वो हमारा गलत इसलिए है क्योंकि उसमें यहाँ पे जो विद इन वन मंथ बोला है ये गलत है, विद इन टू मंथ्स होता है, ठीक है। तो आंसर जो है वो है ए। सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज को कैसे हटाया जा सकता है, ठीक है। तो इसमें अलग अलग बहुमत दी हुई है, तो आंसर इसका सी, प्रत्येक सदन के कुल सदस्य की बहुमत और उपस्थिति और मतदान करने वाले प्रत्येक सदन के दो तिहाई से कम सदस्य नहीं। A majority of not a majority of the total membership of each house and not less than two third member present in voting. तो ये होती है स्पेशल बहुमत, इसके थ्रू ही प्रेस जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का जज होता है उसको हटाया जा सकता है। तो आंसर है सी।
Servants of Indian societies में देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी को गोपाल कृष्ण गोखले ने शुरू की थी नाइनटीन इलेवन में लंदन में, और इसका एम था एजुकेशन बढ़ाना और जो अनटचेबिलिटी है या औरतों पे जो अत्याचार होते थे ऐसे सोशल लेवल्स को हटाना। तो देखिए दूसरा तो सही है, इसका एम ये था, लेकिन इसको गोपाल कृष्ण गोखले ने शुरू करी थी पुणे में, महाराष्ट्र में, एंड नाइनटीन ज़ीरो फाइव में, ना कि नाइनटीन इलेवन। तो पहला गलत है, दूसरा सही है, आंसर है ओनली टू बी। बोध गया में जहाँ पे गौतम बुद्धा को एनलाइटन में मिला था, एनलाइटेंड हुए थे वो, तो वो जो पीपल का पेड़ था, ओरिजिनल पेड़ था, उसको कटवा दिया गया था। तो उसको किसने कटाया था? सासंका, मिहिरकुल, धनानंद या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इन तीनों तो इन तीनों ने तो नहीं कटवाया था। आंसर है D, none of the above. किसने उस ओरिजिनल पीपल के पेड़ को कटवाया था वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। ये फॉरेन ट्रैवलर्स जो आए थे इनका हमें ऑर्डर करना है कि कौन सबसे पहले आया था, इस हिसाब से हमें इसको सीक्वेंस में लगाना है। Niccolo de Conti, Ibn Battuta, Alberuni, Marco Polo. तो देखिए सबसे पहले आया था अल्बेरूनी, फिर आया था मार्को पोलो, फिर आया था इब्न बतूता, फिर आया था निकोलो दे कोंती। तो आंसर है D. International day for the elimination of nuclear weapon हर साल कब मनाया जाता है? छब्बीस सितंबर, तेईस सितंबर, छब्बीस अक्टूबर या इक्कीस अगस्त को? तो मनाया जाता है छब्बीस सितंबर को। इनमें से कौन से देश है जो टाइगर रेंज देश नहीं है? Cambodia, China, India, Indonesia. तो इनमें से सारे ही टाइगर रेंज कंट्रीज है, तो आंसर है D, all of the above. दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा जो है इसके संदर्भ में देखना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको बाल गंगाधर तिलक ने उन्नीस सौ अठारह में बनाया था, शुरू किया था। नाइनटीन सिक्सटी फोर में इस इंस्टीट्यूशन को इंडियन गवर्नमेंट ने, भारतीय सरकार ने इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इम्पोर्टेंस का दर्जा दिया था। और इसको जो शुरू किया था इसका मेन एम था यहाँ पे हिंदी को प्रपोगेट करना, मतलब हिंदी लैंग्वेज को बढ़ावा देना। तो देखिए सेकंड सही है, थर्ड सही है, पहला गलत है। इसको नाइनटीन एटीन में, मतलब उन्नीस सौ अठारह में बाल गंगाधर तिलक ने नहीं, एनी बेसेंट ने शुरू करा था महात्मा गांधी की मदद से। तो पहला हमारा गलत है, दो और तीन सही है। तो पूछा है कि इसमें कौन सा इनकरेक्ट है, तो वन इनकरेक्ट आंसर है ए।
एसोफेगस क्या है? ये एक आर्टिफिशियल विंड पाइप है, ये एक मैस्कुलर ट्यूब है, ये एक औषधीय पौधा है या एक जीन एडिटिंग प्रोसेस है। तो देखिए ये एक मैस्कुलर ट्यूब है जहाँ जिसके थ्रू हमारे हमारा जो खाना है वो हमारे मुंह से हमारे पेट तक जाता है। तो आंसर है बी। लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट कौन प्रकाशित करता है? World Wide Fund by Bird Life International, United Nation Development Programme या International Union for Conservation Nature I U C N. तो आंसर है इसका W W F, World Wide Fund for Nature. I N S Tarangini क्या है? तारंगिनी न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन है, टॉर्पीडो लॉन्च व्हीकल है या एक भारतीय नौसेना का पाल प्रशिक्षण जहाज है। तो ये भारतीय नौसेना का पाल प्रशिक्षण जहाज है, sail training ship of Indian Navy. Answer है सी। हाल ही में एक महिला मॉल शुरू होने वाला है जो हमारे देश का पहला ऐसा मॉल है जहाँ पे सारे जो वर्कर्स होंगे वो महिलाएं होंगी। तो ये कहाँ पे आने वाला है? कोझिकोडे, इंदौर, दिल्ली या भुवनेश्वर? आंसर है ए, कोझिकोडे। द्रुज़बा एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, कौन कौन से देशों के बीच? India Russia, Japan U S A, Pakistan Russia या इंडिया जापान? आंसर है इसका पाकिस्तान और रशिया, सी। मिगिंगो एक आइलैंड है, ये कहाँ पे स्थित है? बेरिंग सी में, साउथ चाइना सी में, लेक विक्टोरिया अफ्रीका में या ईस्ट चाइना सी में? तो ये लेक विक्टोरिया में है, अफ्रीका। आंसर है सी। कौन सा ऐसा देश है जिसने अभी सबसे लंबा समुद्री क्रॉसिंग ब्रिज खोला है? यू एस ए ने, चाइना, जापान या रशिया? आंसर है बी, चाइना। बेपी कोलंबो के संदर्भ में देखना कौन सा स्टेटमेंट सही है। ये नासा का पहला मिशन है जो मरकरी में जाएगा। ये इसरो का पहला मिशन है प्लूटो के बारे में स्टडी करने का। ये ये यूरोपियन से स्पेस एजेंसी का पहला मैंड मिशन है, मानवयुक्त मिशन है मून में जाने का। ये एक जॉइंट मिशन है यूरोपियन स्पेस एजेंसी और जापान एरोस्पेस एजेंसी का मरकरी के बारे में स्टडी करने का। तो आंसर है इसका डी।
सेंदाई रूपरेखा, सेंदाई फ्रेमवर्क किस चीज़ से रिलेटेड है? Disaster risk reduction, green house gas कम करने का, या ट्यूबरक्लोसिस कम करने का, या डिफॉरेस्टेशन और फॉरेस्ट का डिग्रेडेशन जो हो रहा है उसको कम करने का। तो आंसर है इसका ए, डिजास्टर रिस्क रिडक्शन। विनय पिटक के संदर्भ में देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। विनय पिटक को उपाली के द्वारा संकलित किया गया था, इसमें बुद्ध के उपदेश हैं। तो देखिए जो पहला स्टेटमेंट है सही है कि उपाली के द्वारा कंपाइल किया गया था, लेकिन इसमें बुद्धा के टीचिंग्स नहीं है, ठीक है। इसमें रूल्स बताए गए हैं, रूल्स और रेगुलेशंस हैं जो बुद्धिस्ट मॉन्क्स होते हैं उनको फॉलो करने होते हैं, वो रूल्स इस विनय पिटक में बताए गए हैं। और बुद्धा की फिलॉसफी और टीचिंग से कौन सी बुक है, वो उस बुक का नाम क्या है, वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो आंसर है इसका ए, ओनली वन। इनमें से कौन सा लेक है जिसको बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट के अंदर डिक्लेयर किया गया है? Loktak lake, Wular lake, Aminpur lake या चिलिका लेक? आंसर है सी, अमीनपुर लेक। ये तेलंगाना में है, हैदराबाद में। इसमें देखना है कि एक तरफ हमें एक तरफ हमें राजा के नाम दिए हुए, राजवंश के नाम दिए, एक तरफ इनके संस्थापक हैं। तो देखना है कि किस कौन सा किसका संस्थापक था। तो खिलजी का जलालुद्दीन खिलजी, तुगलक मोहम्मद बिन तुगलक, सैयद खिजर खान या लोदी बहलोल लोदी। और देखना है कि इसमें कौन सा इनकरेक्ट है। आंसर है मोहम्मद बिन तुगलक, बी। तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि तुगलक डायनेस्टी का संस्थापक कौन था। तीसरा पान पानीपत लड़ाई जो हुई थी इसके संदर्भ में देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। ये मराठा और अफगान रूलर जो था अहमद शाह अब्दाली उसके बीच में हुई थी। और इसके बाद जो मराठास थे, इसमें जो था इसमें ये मराठास ये वॉर को हार गए थे क्योंकि उन उसमें उनकी जो लीडरशिप थी वो इतनी अच्छी नहीं रही और उनके पास उस टाइम में जो गन्स थी और मतलब वो लोग इतने एक्सपीरियंस नहीं थे गन्स में, तो इसलिए ये जो स्टेटमेंट है ये सही है, ठीक है, इसलिए वो लोग हार गए थे। और जो अहमद शाह अब्दाली था और उसके जो साथी थे वो लोग ये थर्ड बैटल ऑफ पानीपत जीत गए थे। तो पहला और दूसरा दोनों ही सही है, तो आंसर है सी, बोथ are correct.
सेवनटीन सिक्सटी फाइव में रॉयल फरमान के उसमें देखना एक स्टेटमेंट कौन सा इनकरेक्ट है। किंग शाह आलम दो जो था उसने इसको जारी किया था और इसके थ्रू जो कंपनी थी उसको बिहार का दीवानी राइट्स मिला था। तो देखिए पहला तो सही है, दूसरा गलत है, क्योंकि इसको जो कंपनी थी इसके थ्रू फरमान सेवनटीन सिक्सटी फाइव के थ्रू उसको बिहार का नहीं, बिहार, बंगाल, उड़ीसा तीनों ही राज्यों का दीवानी राइट्स मिला था। तो सेकंड गलत है, फर्स्ट सही है, आंसर है ए। अच्छा सॉरी, इसमें पूछा है कि कौन सा इनकरेक्ट है, ठीक है, तो हमारा सेकंड इनकरेक्ट है, तो आंसर है बी, ओनली टू। अब हमें इसमें जो वॉर है इसको ऑर्डर में लगाना है कि कौन सा पहले हुआ था। तो देखिए सबसे पहले हुआ था फर्स्ट कर्नाटिक वॉर हुआ था, उसके बाद फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर हुआ था, फिर थर्ड एंग्लो मराठा वॉर हुआ था, उसके बाद सेकंड एंग्लो सिख वॉर हुआ था। तो आंसर है इसका D, one four three two. Durand commission जिसने इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में, अब वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में उस टाइम में जब इसको बनाया गया था, ये सीमा को जब बनाया गया था तब वो इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में था। तो किस किस कमेटी के उस टाइम में ये जो कमेटी बनाई गई थी इसको किसने स्थापित किया था? लॉर्ड लिटन ने, लॉर्ड लैंसडाउन ने, लॉर्ड कर्जन ने, लॉर्ड डफ डफरिन ने। तो उस टाइम में दुरांड कमीशन को सेटअप किया था लॉर्ड लैंसडाउन ने। आंसर है बी। इसमें वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दिए, एक तरफ राज्य दिए हैं, हमें मैच करना है कि कौन सा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन से राज्य में है। बोरेल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है आसाम में, नौरादेही है मध्य प्रदेश में, अबोहर है पंजाब में, भीमभद्र है बी भीमबंध वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है बिहार में। तो इसका आंसर है A three, B one, C four and two D. Answer है डी। इनमें से कौन से ये तत्व है शामिल हैं जो जलवायु के निर्माण को प्रभावित करते हैं? Temperature, precipitation, humidity, air pressure या विंड्स। तो देखिए ये सारे ही तत्व हैं जो हमारे ये जलवायु को प्रभावित करते हैं। तो आंसर है इसका one two three four five D.
यहाँ पे एक तरफ बांध दिए हुए हैं और दूसरी नदी दी है, देखना है कि कौन सा करेक्टली मैच्ड है। तहरी रिजर्वायर जो है वो भागीरथी रिवर पर है, रंजीत सागर डैम जो है वो चंबल रिवर पे है और धाउधन बांध जो है वो केन बेतवा नदी पर है। तो देखिए इसमें जो तहरी डैम है भागीरथी रिवर वो सही दिया है और धाउधन बांध जो है वो केन बेतवा रिवर पर भी सही दिया है। तो वन एंड थ्री सही है, आंसर है बी। रंजीत सागर डैम जो है वो चंबल रिवर पे नहीं है, वो रावी रिवर पर है। ठीक है, वो रावी रिवर पर है पंजाब में। ठीक है, तो दोस्तों ये थे आज के हमारे हंड्रेड क्वेश्चंस। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करिए। जिसको भी सारे क्वेश्चंस के डिटेल एक्सप्लेनेशंस चाहिए वो हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you everyone.